हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे करने वाला हूं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जो वाइफ है वो बहुत कम समय के लिए साथ में रहती है, पंद्रह दिन, एक महीना और बहुत से मामलों में दो दिन या तीन दिन। और एक केस तो मैंने ऐसा भी डाला है जहां पर शादी हुई, एक दिन गुजरा और अगले दिन हमने केस फाइल कर दिया। सेक्शन ट्वेल्व का केस उसमें हमने फाइल किया था। तो ऐसे बहुत सारे मामले होते हैं, ऐसी बहुत सी परिस्थितियां हो सकती हैं जहां वाइफ आपके साथ रही ही नहीं है। तो इस केस में आप क्या करें? और अगर वो केवल आपके साथ दो दिन रहने के पश्चात या एक हफ्ता रहने के पश्चात मेंटेनेंस का केस डाल देती है तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि गलत है, एक हफ्ता साथ में रह के वो जीवन भर के मेंटेनेंस के हकदार हो गई, ये सही नहीं है। दोस्तों, ऐसे ही ये मामला था जहां पर पति को मेंटेनेंस के मामले में राहत मिली और पत्नी की मेंटेनेंस की जो पिटीशन है उसको खारिज कर दिया गया। अब दोस्तों, ये जो मामला था इसमें फैक्ट्स क्या थे उसको हम समझेंगे। और समझने से पहले आपसे कहना चाहूंगा इस नए चैनल को भी Subscribe जरूर कर लें, क्योंकि ये चैनल अभी-अभी कुछ समय पहले ही हमने शुरुआत की है और इस पे हमें आपके Support की जरूरत भी है। दोस्तों, मामला ऐसा था कि यहाँ पर शादी हुई, शादी के बाद केवल एक माह ही पति और पत्नी साथ में रहे। उसके बाद वो उसको छोड़ करके अपने मायके में चली गई। मायके में जाने के पश्चात उसने 125 CrPC का दावा दाखिल कर दिया अपने मेंटेनेंस के लिए। अब जो पति था उसने उसको कंटेस्ट किया और ये साबित किया कि वो अपने मायके अपने आप गई थी, अपनी स्वेच्छा से गई थी, उसने उसको नहीं निकाला है। और ऐसे केस में 2017 में जो पत्नी की मेंटेनेंस की पिटीशन थी उसको खारिज कर दिया गया। अब जब उन्होंने देखा कि भाई मेंटेनेंस की पिटीशन खारिज हो गई तो उन्होंने अपनी तरफ से divorce फाइल कर दिया और ये divorce का केस चल ही रहा था। इसी दौरान उन्होंने हिंदू दत्तक भरण पोषण अधिनियम की धारा अठारह के अधीन भी भरण पोषण के लिए एक आवेदन प्रस्तुत कर। इसी दौरान सेम फैमिली कोर्ट ने divorce की डिक्री पारित कर दी और उसके लगभग एक महीने के बाद इसमें मेंटेनेंस का ऑर्डर कर दिया, यानी हिंदू दत्तक भरण पोषण अधिनियम की धारा अठारह के अंतर्गत आवेदन को स्वीकार करते हुए तीन हजार रुपए पर मंथ का मेंटेनेंस ऑर्डर कर दिया। अब पति ने इस आदेश को चुनौती देते हुए हाईकोर्ट में अपील करी। हाईकोर्ट ने माननीय सुप्रीम कोर्ट के चंद्रभुवन मामले को अहम बताते हुए इस मामले में अंतिम निर्णय दिया। यहां पर हाईकोर्ट ने लोअर कोर्ट के फैसले को निरस्त करते हुए उस अपील को स्वीकार कर लिया, यानी पति की अपील को स्वीकार कर लिया। ग्राउंड ये लिए कि रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स का पालन नहीं हुआ है। जो पत्नी थी उसने वापस अपने पति के पास आकर रहना शुरू नहीं किया, अपनी मर्जी से अलग रहने लगी थी। दूसरा, दोनों का तलाक भी हो चुका है और एक तलाकशुदा पत्नी हिंदू दत्तक भरण पोषण अधिनियम की धारा अठारह के अधीन भरण पोषण की अधिकारिणी नहीं होती है। तो ये मानते हुए जो हाईकोर्ट था, हाईकोर्ट ने पति की जो अपील थी उसको स्वीकार कर लिया, यानी उसके ऊपर जो मेंटेनेंस बंधा था वो खारिज हो गया, उसको मेंटेनेंस नहीं देना पड़ा। तो दोस्तों देखो, यहां पर पति को दो तरह से फायदा मिला। लोअर कोर्ट ने पत्नी की 125 CrPC की एप्लीकेशन 125-4 के आधार पर खारिज कर दी कि वो अपनी मर्जी से जाकर के दूसरी जगह पर रह रही है। तो आप भी 125-4 के अंतर्गत ये साबित करने की कोशिश कर सकते हो। अगर आप साबित कर देते हो तो 125 CrPC खारिज भी हो सकता है। सेकंड, जब उसने दूसरे अधिनियम के अंतर्गत जाके, यानी हिंदू दत्तक भरण पोषण अधिनियम के अंतर्गत जाकर के मेंटेनेंस मांगा, तो वहां पर तलाक के आधार पर उसका मेंटेनेंस कैंसिल कर दिया गया। कुल मिला के बात नॉलेज की होती है, यहाँ पर नॉलेज ही पावर है। जितनी आप नॉलेज रखोगे, जितना आप गेन करोगे, जितने आप जजमेंट्स देखोगे, उतना ज़्यादा आपका दिमाग खुलता चला जाता है, उतना उतना जो आपकी सोच है वाइडर होती चली जाती है और आप फिर सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे नज़रिए से देखते हो। कुछ गलत भी आपके साथ हो जाता है तो आप उसके ऑप्शन खोजते हो, परेशान नहीं होते हो। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको एनालाइज करते हुए अपने अपने मामलों में आगे बढ़ना है और आप लोगों की हेल्प के लिए इस Article का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरे मामले की जानकारी ले सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.